हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको बताऊंगी कंट्री डिलाइट का मिल्क टेस्ट करके। जब आप कंट्री डिलाइट ऐप से milk, दही या फिर कोकोनट वाटर कुछ भी order करते हैं तो उसके साथ फर्स्ट डे आपको Country Delight Milk से रिगार्डिंग कुछ रिपोर्ट्स कंट्री डिलाइट वाले आपको देते हैं। जैसे यहाँ के मिल्क लैब टेस्ट का यहाँ पे फ़ोटोकॉपी आपको दिया गया है। सैम्पल टेस्ट करने के लिए यहाँ पे किट भी आपको दिया गया है कि आप घर बैठे अपने दूध का या फिर किसी और ब्रांड का दूध आप लेते हैं तो आप उसे इस किट में डाल के टेस्ट कर सकते हैं। तो मैंने भी यहाँ पे इस किट का टेस्ट किया है, Country Delight Milk का भी टेस्ट किया है और साथ में मैं साउथ में रहती हूँ तो यहाँ पे Nandini milk, जैसे हमारे नॉर्थ साइड में Amul milk फेमस है, उसी तरीके से साउथ में Nandini milk फेमस है। तो मैंने Nandini milk का भी यहाँ पे टेस्ट किया है। तो यहाँ पे चार चैम्बर है, चारों में बता रहा है कि पहले वाला चैम्बर में ये बताता है कि milk कितना फ्रेश है, सेकंड में ये बताएगा कि इसमें यूरिया है कि नहीं, थर्ड में ये बताएगा कि इसमें स्टार्च ऐड है कि नहीं जो milk को थिकनेस देता है, एंड फोर्थ ये बताएगा कि सोप एंड डिटर्जेंट ऐड है कि नहीं जिससे झाग बनता है। तो चलिए आज हम लोग टेस्ट करते हैं। तो मैं अभी पहले आपको कंट्री डिलाइट का ये milk मैंने थोड़ा सा ले लिया है, कच्चा ही दूध हमें डालना है, गर्म करके नहीं डालना है। तो ये मैंने ले लिया था और अब मैं इन सबको ओपन करूँगी। इसके अंदर आपको स्ट्रिप मिलती है, तो उस स्ट्रिप को इस पैकेट के अंदर से कट करके आपको निकालना है और इसके अंदर आपको डालना है। तो पहले चारों आ, मैं स्ट्रिप्स निकाल ले रही हूँ और इसको सीक्वेंस में ही रखें जिससे कि इधर के टेस्ट उधर ना हो। तो देखिए मैं लाइन में ही रख दे रही हूँ कि जिस जिस मुझे डालना है वैसे मैं यहाँ पे कर लूँगी। तो सबसे पहले हम लोग इसे कट करके मैं आपको स्ट्रिप दिखा दे रही हूँ कैसा स्ट्रिप यहाँ पे होता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो पहला स्ट्रिप मैंने निकाला था जिससे फ्रेशनेस पता चलता है, उसमें ब्लू कलर का यहाँ पे स्ट्रिप दिया है। तो जब आप इसमें अंदर ये ब्लू कलर का स्ट्रिप आप milk में डालेंगे तो डार्क ब्लू कलर अगर हो जाता है तो इसका मतलब कि उस दूध में मिलावट है। तो इसी तरीके से अलग अलग कलर के यहाँ पे स्ट्रिप्स आपको इसके अंदर मिलेंगे। तो पहले मैं चारों को ओपन कर लेती हूँ और उसे सीक्वेंस में रखती जाऊँगी जिससे कि मुझे ज़्यादा दिक्कत ना हो। ये स्ट्रिप एक ही बार कंट्री डिलाइट वाला देता है। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें ये ट्यूब मिला है, इसकी मदद से हमें दूध इस चारों चैम्बर्स में डाल देना है। और साथ ही में जो स्ट्रिप ये लंबा सा दिया हुआ है तो मैं इसे आधा आधा कट करके ही डालूंगी, क्योंकि आधा स्ट्रिप से मैं चेक करूंगी इस कंट्री डिलाइट के milk को और आधा मैं चेक करूंगी जो मैं रेगुलर इसे पहले यूज़ करती थी Nandini milk का। तो मुझे दोनों टेस्ट करने हैं तो मैं आधा आधा स्ट्रिप ही इसमें कट करके डालूँगी। तो देखिए मैं इसी इसी तरीके से चारों चैम्बर्स में दूध डाल देना है। दूध आप पूरा भर के भी डाल सकते हैं, आधा भी डाल सकते हैं, ऐसा कोई क्वांटिटी नहीं है कि पूरा भर के डालना है। आधा आधा milk भी अगर चैम्बर में आप डाल रहे हैं तो उससे भी टेस्ट आपका क्लियर आपको मिल जाएगा। तो देखिए मैंने यहाँ पे एक बराबर चारों में डाल दिया है। अब हमें इसमें डाल देना स्ट्रिप। तो जैसे मैंने बताया कि मैं पूरा स्ट्रिप नहीं डालूंगी, मैं आधा डालूंगी जिससे कि आधा मैं रख सकूँ अपने रेगुलर milk को टेस्ट करने के लिए। तो मैं यहाँ पे चारों डाल दे रही हूँ।
और वापस उसी पैकेट में हमें इसे रख देना है जिससे कि स्ट्रिप्स इधर उधर ना हो। तो देखिए इन चारों को मैं रख दे रही हूँ नेक्स्ट टेस्ट के लिए और चारों को इसमें मैं डाल दे रही हूँ। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया है कि जो ब्लू स्ट्रिप था वो ये बताएगा कि दूध कितना फ्रेश है, सेकंड में यूरिया केमिकल मिक्स है कि नहीं, थर्ड में स्टार्च जो दूध को थोड़ा मोटा करने के लिए यूज़ किया जाता है वो ऐड है कि नहीं, एंड फोर्थ में सोप एंड डिटर्जेंट जिससे कि झाग अच्छा बनता है तो वो ऐड है कि नहीं। अब इन सबको ढक्कन को बंद करके इसे एक बार अच्छे से शेक कर देना है और शेक करके हम इसे पाँच मिनट के लिए रख देंगे। आप देख सकते हैं पाँच मिनट के बाद सेंटर के दोनों में कोई चेंजेस नहीं है। लास्ट में सोप एंड डिटर्जेंट में हल्का येलो एंड फ्रेशनेस में हल्का सा ब्लू हुआ है। तो अब हम इसे 25 मिनट के लिए और रखेंगे। तो 25 मिनट में या तो ये कलर बैक हो जाए या तो कलर डार्क हो जाए। तो अगर इतना इतना कलर भी रहता है तो इसका मतलब इसमें कोई मिलावट नहीं है, लेकिन डार्क कलर नहीं होना चाहिए। तो चलिए अब मैं 25 मिनट के बाद का आपको ये रिज़ल्ट दिखा रही हूँ। तो ये देखिए 25 मिनट हो गए हैं, तो यहाँ पे कलर वैसे का वैसा ही है और बीच के दोनों चैम्बर्स में कोई चेंजेस नहीं है और लास्ट में लाइट येलो कलर ही रिज़ल्ट मिला है। तो इसका मतलब कि जो कंट्री डिलाइट का जो ऐप, सॉरी ऐप मैं बोल रही हूँ, कंट्री डिलाइट का जो मिल्क दे रहा है कंट्री डिलाइट वाले, वो बहुत अच्छा मिल्क है, उसमें कोई भी मिलावट नहीं है। तो चलो ये तो बात हो गई कि कंट्री डिलाइट वाला खुद किट दे रहा है तो उसके दूध में तो मिलावट होगी नहीं, बट अब हमें ये चेक करना है कि ये किट भी सही है कि नहीं। तो इसके लिए चलिए अब मैं अपना दूसरा जो दूध मैं यूज़ करती हूँ उसका मैं टेस्ट करूँगी और उस दूध का नाम है nandini milk, जो कि साउथ में मिलता है और साउथ का ये ब्रांड है। तो मैं अब उस दूध का टेस्ट आपको करके दिखाती हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, जैसे कि ये कंट्री डिलाइट का ये मिल्क है, मैंने आपको दिखा दिया कि कैसे इसकी पैकेजिंग होती है। और दूसरा है nandini milk, जो कि हम लोग यहाँ साउथ में यूज़ करते हैं, यहाँ का ब्रांड है, यहाँ पे सबसे ज़्यादा यही दूध बिकता है। जैसे हमारे साइड Amul का बिकता है, उसी तरीके से यहाँ साउथ में नंदिनी बिकता है। तो यहाँ पे देखिए सारा दूध मैंने डाल दिया है। दूध को कच्चे ही फॉर्म को हमें टेस्ट करना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने चारों किट, जो किट है मिल्क का, उसे मैंने रख दिया है। इन चारों में दूध डालना है। लेकिन एक बात का आपको ध्यान रखना है कि आप जब भी टेस्ट करें तो इससे पहले आपने टेस्ट किया हुआ था तो आपको इस किट को अच्छे से धो लेना है उसमें, क्योंकि केमिकल हमने टेस्ट किया था तो उसको अच्छे से आप सोप से या फिर जिस भी लिक्विड सॉरी लिक्विड डिटर्जेंट जो आप बर्तनों के लिए यूज़ करते हैं उससे आप क्लीन कर लें और क्लीन करने के बाद उसको अच्छे से सुखा लें धूप में, उसके बाद फिर सेकंड टेस्ट करें, तभी अच्छा रिजल्ट आएगा। तो देखिए चारों चैम्बर्स में मैंने दूध डाल दिया है। अब हम इसमें डाल देंगे स्ट्रिप्स। तो देखिए पहले वाले में जैसे आपको पता है कि ब्लू डालना है, लास्ट वाले में ऑरेंज डालना है और बीच में के दोनों में नाम लिखा हुआ था उसी मैंने रखा हुआ था, उसके हिसाब से मैं दोनों को डाल दूँगी। तो देखिए सीक्वेंस मैंने डाल दिया है। अब ढक्कन बंद कर देंगे। तो इसमें भी वही सेम प्रोसेस है, स्ट्रिप्स इधर उधर नहीं हुए हैं। जैसे मैंने बताया कि फर्स्ट क्या बताता है, सेकंड क्या बताता है, उसी तरीके से चारों में इसमें भी बताएगा। तो ढक्कन को बंद कर लेना है अच्छे से कि दूध बिल्कुल भी जब हम शेक करें तो बाहर ना आए। तो यहाँ मैं चारों चैम्बर्स को बंद कर दे रही हूँ और इसे थोड़ा सा हम लोग शेक कर देंगे। अब इसे मैं पाँच मिनट के लिए रखूँगी और पाँच मिनट के बाद देख सकते हैं कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ है। तो चलिए अब मैं इसको पच्चीस मिनट के लिए रख देती हूँ कि देखती हूँ कि और भी देर रखने पे इसका कलर चेंज होता है कि नहीं। तो 25 मिनट कंप्लीट हो गए हैं और यहाँ पे देख सकते हैं कलर जो चेंजेस आए हैं वो कैसे आए हैं। बीच के दोनों में बिल्कुल चेंजेस नहीं है, मतलब इसमें यूरिया का मिक्स नहीं है, इसमें स्टार्च की क्वांटिटी भी इस दूध में नहीं है। फर्स्ट वाला येलो सॉरी ब्लू थोड़ा सा ज़्यादा हुआ है, तो ये मैंने जानबूझ के कल का मतलब कल दूध मैं परचेज़ करके लाई थी तो आज मैं टेस्ट कर रही थी क्योंकि मुझे देखना था कि फ्रेशनेस में भी डिफरेंस दिखाता है कि नहीं। सेम रिजल्ट आएगा तो हमें क्या डिफरेंस पता चलेगा। तो बिल्कुल सही दिखा रहा है, ब्लू कलर का थोड़ा सा ज़्यादा हुआ है, इसका मतलब कि कल का दूध है, बिल्कुल फ्रेश नहीं है। और येलो कलर भी बहुत ज़्यादा येलो नहीं हुआ है, इसका मतलब इसमें सोप एंड डिटर्जेंट का भी मिक्स नहीं है। तो इस तरीके से मैंने नंदिनी और कंट्री डिलाइट दोनों का Milk यूज़ करके टेस्ट किया है तो मुझे दोनों के रिज़ल्ट अच्छे मिले हैं। लेकिन हाँ, कंट्री डिलाइट का जो Milk है वो थोड़ा ज़्यादा कॉस्टली है, मतलब thirty four to thirty five आधे लीटर मिलता है उसमें। और जो नंदिनी का हम लोग लाते हैं वो बाईस रुपये का, ट्वेंटी टू रुपीज़ का हाफ लीटर मिलता है। तो मुझे लगता है जब सेम रिज़ल्ट है और टेस्ट में भी कोई ज़्यादा बहुत अच्छा डिफरेंस नहीं है तो मैं क्यों ना nandini milk लूँ। तो मुझे कंट्री डिलाइट का तो मैं nandini milk लेना ही प्रीफर करूँगी। कंट्री डिलाइट का बहुत मतलब महंगा है तो वो मैं क्यों लूँ। तो फ्रेंड्स ये था मेरा रिव्यू अनबॉक्सिंग। कैसा वीडियो लगा प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक भी ज़रूर करें।